यूनान, मिस्र, रोमा सब मिट गए जहां में, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। हर बार स्वतंत्रता और गणतंत्र दिवस पर इस नारे को दोहराया जाता है, लेकिन कल जो कुछ हुआ उससे पूरी दुनिया में भारत की जो जग हंसाई हुई है उसे शायद ही हम अब कभी भी भूल पाए। वैसे कुछ ज्यादा गलत हुआ नहीं था, बस कुछ अन्नदाता हाथों में तलवार लेकर राजधानी की सड़कों पर फसलों को काटने की योजना बना रहे थे। कुछ युवा किसान लाल किले पर चढ़कर बस अपना हिस्सा मांग रहे थे। कुछ किसान इतनी जल्दी में थे कि ट्रैक्टर को सड़क पर मारुति की तरह भगा रहे थे। किसान आंदोलन में हुई हिंसा के बाद से ही दुनिया के कई देशों से भारत के खिलाफ बयान आने शुरू हो गए, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल था। यूनाइटेड नेशंस के बयान से लेकर कई नामी अखबारों ने भी इस हिंसा को लेकर भारत के खिलाफ नकारात्मक खबरों को छापा है। आज बात करेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय मीडिया ने भारत के गणतंत्र दिवस को किस तरीके से अपने अखबारों में जगह दिया है। पाकिस्तान से लेकर अमेरिका और अन्य देशों की मीडिया ने किस प्रकार लाल किले पर हुए हमले को लिखा है। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. पाकिस्तान के नामी अखबार डॉन ने लिखा है कि कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों और पुलिस के बीच लाल किला पर झंडा फहराने को लेकर झड़प हुई। आप अगर उनके हेडलाइन पर गौर करेंगे तो उसमें बैटल शब्द का उपयोग किया गया है, जो बिल्कुल भ्रामक है। दिल्ली में पुलिस और किसानों के बीच ऐसा कुछ नहीं हुआ था जिसे हम और आप बैटल बोल सकते हैं। लेकिन अब जब हमने अपने पैर पर खुद कुल्हाड़ी मारा है तो सुनना ही पड़ेगा। दिल्ली में किसानों के सामने पुलिस खुद लाचार दिख रही थी। अब अगली रिपोर्ट बताने के पहले साफ कर दूं कि हम किसानों की मांग के साथ कल भी थे और आज भी हैं, लेकिन हम हिंसा के पक्ष में ना कल थे ना आज हैं। पाकिस्तान के मंत्री फवाद चौधरी ने कहा है कि पूरी दुनिया को भारत की दमनकारी सरकार के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए। यह एकमात्र बयान ही हमारे लिए शर्मनाक है। अगर किसानों के नाम पर कुछ लोग हिंसा ना करते तो यकीनन आज पूरी दुनिया जिस हिंसा और अराजकता की बात कर रही है वो कल हुए गणतंत्र दिवस के बारे में बात कर रही होती। अगर आंदोलन के दौरान लाल किले पर चढ़कर ऐसा शर्मनाक कृत्य ना होता तो निश्चित तौर पर पूरी दुनिया ऐसी नकारात्मक बातें ना कर रही होती। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी मॉर्निंग हेराल्ड ने लिखा है कि हजारों आंदोलित किसान उस ऐतिहासिक लाल किले पर जा पहुंचे जहां से प्रधानमंत्री 15 अगस्त के मौके पर देश को संबोधित करते हैं। इस अखबार में भारतीय किसानों का हवाला देकर लिखा गया है कि मोदी अब हमें सुनेंगे, उन्हें सुनना पड़ेगा। आगे लिखा गया है कि किसानों के परेड में लोग घोड़ों पर भी सवार थे। विश्व प्रसिद्ध अल जजीरा ने लिखा है कि कृषि कानूनों का विरोध कर रहे भारत के किसानों ने ऐतिहासिक लाल किले पर धावा बोल दिया। आगे लिखा है कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर व्यापक सुरक्षा व्यवस्था होने के बावजूद उसे ठेंगा दिखाते हुए आंदोलनकारी ऐतिहासिक लाल किले में दाखिल हो गए, जहां उन्होंने लाल किले के प्राचीर पर एक धार्मिक ध्वज लगा दिया था।
अमेरिका के नामचीन अखबार द न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा है कि हजारों की संख्या में प्रदर्शनकारी किसानों ने मंगलवार को अपने ट्रैक्टर्स के साथ आकर बैरिकेड्स को तोड़ डाला और उन सरकारी सुरक्षा कर्मियों को चुनौती दी जिन्होंने स्थिति को काबू में करने के लिए आंसू गैस के गोले छोड़े और लाठीचार्ज भी किया। अखबार में आगे लिखा गया है कि यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सरकार की परीक्षा है। सीएनएन ने लिखा है कि हजारों की संख्या में मंगलवार को भारत की राजधानी दिल्ली में किसान अपनी ट्रैक्टर लेकर घुस गए। इसने भी अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि लंबे समय से चल रहे प्रदर्शन अब प्रधानमंत्री मोदी के लिए प्रमुख चुनौती बन गई है। बीबीसी ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि किसानों के नेतृत्व में यह भारत के सबसे लंबे प्रदर्शनों में से एक है, जिसने भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली सरकार के खिलाफ कम्युनिटी को खड़ा कर दिया है। बीबीसी की यह रिपोर्ट किस ओर इशारा करना चाह रही है उसे हम सब बखूबी समझ रहे होंगे। पाकिस्तान के अखबार डॉन ने तो यह भी लिखा है कि ऐतिहासिक लाल किले के मीनार पर प्रदर्शनकारियों ने खालिस्तान का झंडा लगा दिया। डॉन ने हिंसा से जुड़ी तस्वीरों को भी छापा है। यह सब कुछ कल दुनिया भर के लोगों को दिखाया जा रहा था और पढ़ाया जा रहा था। भारत में इसको लेकर आने वाले कई महीनों तक राजनीति होगी, लेकिन जो जग हंसाई एक बार हो गई है उसकी भरपाई करना नामुमकिन है। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं वरुण झा और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।